Welcome back to my YouTube channel Prayag point. जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि जो 2023-24 के लिए admission process professor Rajendra Singh जो भी है विश्वविद्यालय में जो है कि चल रहा है, उसी को लेकर के एक बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए यहाँ निकल कर आई है। एक बाय the way हम लोग इस वीडियो में दो अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। पहली अपडेट जो है वो एडमिशन के लिए है 2023-24 के स्टूडेंट्स के लिए, और दूसरी अपडेट जो है वो जो है कि आप सभी के जो अभी एनुअल एग्ज़ाम हुए हैं उसी में उसको भी मैंने बता दूंगा कि क्योंकि उनके एक एग्ज़ाम बाकी था उसकी डेट जो है वो भी है, और उसी के साथ साथ में कॉपी चेकिंग को लेकर के भी एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है। तो इन सारी अपडेटों का जो है कि विस्तार से हम लोग चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, नहीं तो फिर आप लोग समझ ही रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं शैक्षिक सत्र 2023-24 में विश्वविद्यालय परिषद एवं संबंध महाविद्यालयों में संचालित समस्त व्यावसायिक पाठ्यक्रमों यथा एलएलबी तृतीय वर्ष और जो आपका त्रिवर्षीय जो एलएलबी होती है उसके बाद में यानी कि एलएलबी थ्री इयर्स के लिए, एलएलबी पाँच वर्ष के लिए और बीबीए, BCA, Bsc कृषि यानी कि BSc AG and MSc AG, MEd, BPEd, M MPEd और BA L B A M lib, ठीक है, बी ए एम लिब है जो। और दूसरी चीज़ यहाँ पर एक और कोर्स दिया गया है जो भी हो बी लिब है, ठीक है, बी लिब एम लिब में प्रवेश विश्वविद्यालय स्तर से आयोजित की जाने वाली जो प्रवेश परीक्षा थी, यानी कि प्रवेश परीक्षा जो आपकी करवाई गई थी C E T two thousand twenty three के लिए में सम्मिलित होने हेतु ऑनलाइन फॉर्म जो इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराया गया था उसकी डेट जो है वो 25 तारीख से बढ़ा करके 16 जून तक कर दी गई है, सॉरी 15 जून तक ये कर दी गई है। तो 25 मई से इसको बढ़ा करके एक्सटेंड करके कब तक कर दिया गया है, 15 जून तक, यानी लगभग फिर से 20 दिन इसकी डेट को एक्सटेंड किया गया है। अब 20 दिन तो ये सिर्फ चलेगा आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म, उसके बाद ही आपकी जो एग्ज़ाम वगैरह की जो डेट होगी वो जारी की जाएगी। और जो डेट एग्ज़ाम की होगी किसी भी एंट्रेंस की या किसी भी एनुअल्स एग्ज़ाम की, सेमेस्टर एग्ज़ाम की, जो भी डेट अपडेट्स आती हैं, एडमिट कार्ड वगैरह की, न्यूज रिजल्ट जो भी आता है आपको सबसे पहले अपने चैनल पर ही देखने के लिए मिलता है। ये आप लोग लगातार देखते आ रहे हैं, किसी के बहकावे में मत आइएगा, ठीक है। तो दूसरी चीज़ जो चलिए हम लोग रुख करते हैं दूसरी अपडेट की ओर, वो अपडेट क्या है, तो वो अपडेट जो है वो ये है कि आप सभी को पता है आपके जो B S C B com के जो एनुअल एग्जामिनेशन थे, जो बी एस सी और बी कॉम के जो एनुअल एग्जामिनेशन थे, वो लगभग लगभग सारे एग्ज़ाम जो है कि जो है कि कंडक्ट करवा लिए गए हैं। जिनमें से बी एस सी बायो का जो एक एग्ज़ाम था वो बचा हुआ था। बी एस सी बायो का एक एग्ज़ाम जो था वो बचा हुआ था, उसको कंडक्ट करवाया गया गया जो है कि सत्ताईस मई को, यानी कि सत्ताईस मई को ये एग्ज़ाम आपका कंडक्ट करवाया जाना था। तो ये अपडेट और इसका नोटिस का वीडियो आपको ऑलरेडी मैं जब ये नोटिस जारी किया गया था सात मई को जो एग्ज़ाम है था उसी को एक्सटेंड करके सत्ताईस मई किया गया था, तो मैंने आप सभी लोगों को बताया था। और लगातार ये सारी चीज़ें तो आपको पता होगी कि आपका एग्ज़ाम सत्ताईस को जो बी एस सी बायो वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है, ठीक है। जो उनका एक एग्ज़ाम एक्सटेंड हुआ था तो ये उनके लिए ताकि उन लोगों को याद रहे, क्योंकि बहुत सारे तो ऐसे ही बच्चे होते हैं कि एग्ज़ाम ही भूल जाते हैं, ठीक है। सो एक बार मैंने सोचा आपको रिकॉल करवा देता हूँ। तो यहाँ से दूसरी चीज़ ये है कि आपके जो कॉपियाँ हैं, जो भी कॉपियाँ हैं वो लगातार जो है कि जो है चेक हो, उनकी चेकिंग चल रही है ताकि जल्द से जल्द आपके रिजल्ट जारी किए जा सकें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है कि आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। बाकी जो इवन सेमेस्टर के एग्जामिनेशन है वो तो चल ही रहे हैं अपने टाइम से, जो आपके समर वेकेशन है वो भी आ चुका है। कल मैंने जो है कि आप सभी लोगों को बता दिया और आपने देखा भी होगा, मैंने कम्युनिटी बॉक्स में टाइप कर दिया था, वहाँ से आप लोगों ने देख लिया होगा। तो आपका समर वेकेशन है, बट उससे आपके एग्ज़ाम पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, लगातार आपके एग्ज़ाम होते रहेंगे कंटिन्यूली। सो इसमें आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में यही आप सभी लोगों को बताना है। आप वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा ताकि उन लोगों को भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। सो फ्रेंड्स, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video. Take care.